18 नवंबर को पौने दो बजे Bihar STET 2023 एंड 24 के पेपर वन के 16 विषय एंड पेपर टू के 29 विषयों पर रिजल्ट्स दे चुका है। अब इस पर बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के अध्यक्ष आनंद किशोर जी ने सभी को बधाई भी दी है। साथ ही साथ में आप लोगों के लिए Bihar STET के रिजल्ट का व्याख्या करके आप लोगों तक पहुंचाया कि ये एग्जाम कैसे कैसे कंडक्ट हुआ था और उस पर कितने स्टूडेंट्स पास हुए हैं, कितने स्टूडेंट्स फेल हुए हैं और आगे की रणनीति क्या रहेगी ये मैं आपको बताऊंगी। तो आज के इस वीडियो में तीन सवालों के खुलासे होंगे। इस Bihar STET पेपर में कितने परसेंट स्टूडेंट्स फेल हुए, कितने परसेंट पास हुए हैं और आगे की रणनीति क्या रहेगी, इस वीडियो को आपने ध्यान से सुनना है। सबसे पहले तो मैं आपको बता देती हूँ, यहाँ पे पूरा ये जो है वर्गीकरण किया गया है। बिहार के पेपर में टोटल चार लाख से भी अधिक स्टूडेंट जो है अपीयर हुए थे, लेकिन जो उत्तीर्ण हुए हैं स्टूडेंट्स उसमें से टोटल सम्मिलित होने के बाद वो हुए हैं two lakh ninety seven thousand seven hundred and forty seven, करीबन तीन लाख जो है ऑलमोस्ट क्वालिफाई करके गए हैं। अब <clears throat> यहाँ पर ये बताया गया है स्पष्टता से कि सीबीटी माध्यम से ये पेपर मई में हुआ था पेपर वन, ठीक है, मई से लेके जून तक, और जून में हुआ था पेपर टू। डेट्स वगैरह भी सब दी गई है। मैं एक बार आपको रिजल्ट बता देती हूँ। पेपर वन में two lakh sixty three thousand nine hundred and eleven students appear हुए थे और उसमें से क्वालिफाई किया है one lakh ninety four thousand six hundred and ninety seven students ने। तो पेपर वन में जो रिजल्ट आए सोलह विषयों पर वो आए seventy three point seven seven percent. Whereas अगर मैं बात करूं पेपर टू की तो उसमें डेढ़ लाख प्लस स्टूडेंट जो है वो अपीयर हुए थे one lakh fifty nine thousand nine hundred and eleven और उसमें से जो रिजल्ट आया वो है one lakh three thousand and fifty, ठीक है, एक लाख तीन हजार पचास का रिजल्ट आया है, यानी कि उन्होंने क्वालिफाई करा है। तो जो रिजल्ट का परसेंटेज है वो थोड़ा कम है, sixty four percent, sixty four point four four percent, but क्योंकि इसमें सब्जेक्ट ज़्यादा हैं तो सब्जेक्ट वेरिएंट कट ऑफ निकलेगी। तो अगर हम इसके कट ऑफ को बहुत ब्रीफली डाइसेक्ट करें तो यहाँ पर एक बहुत बड़ा फैक्टर रोल प्ले करता है, वो है आप लोग के उत्तीर्ण उत्तीर्णांक, यानी कि जो क्वालिफाइंग परसेंटेज वो परसेंटेज है वो भी कैटेगरी टू कैटेगरी वेरी करती है। सामान्य वर्ग के लिए जो पासिंग मार्क्स थे वो थे फिफ्टी परसेंट, ठीक है। अब ये सामान्य वर्ग हर वो स्टूडेंट हो सकता है जो आउटसाइड ऑफ बिहार बिलोंग करता है और वो भले अपने स्टेट की कैटेगरी में आता हो, बट क्योंकि Bihar STET का एग्जाम है तो वहां पे उसको कोई रिलैक्सेशन नहीं मिलेगा, तो ये अनरिजर्व कैटेगरी के स्टूडेंट्स हैं। अच्छा, पिछड़ा वर्ग जो है उसके लिए जो क्वालिफाइंग कट ऑफ था वो था forty five point five percent अंक। जो अत्यंत पिछड़ा वर्ग है उनको क्वालिफाई करना था forty two point five percent अंक से। आ, जो अनुसूचित जाति है या अनुसूचित जनजाति है उनका फोर्टी परसेंट था, दिव्यांग का फोर्टी परसेंट था और महिला का भी फोर्टी परसेंट था। जो ये सारे जो कैटेगरी वाले स्टूडेंट्स हैं ये इनसाइड ऑफ बिहार होने चाहिए।
ये एक पॉइंटर था जिसकी वजह से रिजल्ट आप लोगों को बहुत ही बारीकी से चेक करना है। बहुत सारे स्टूडेंट्स का ये मानना है कि इतने मार्क्स आए तो क्वालिफाई कर जाना चाहिए था, बट आप अपनी कैटेगरी चेक कीजिए। अच्छा, अब यहाँ पर मैं सब्जेक्ट वाइज थोड़ा सा डिस्कस कर लेती हूँ। अगर मैं बात करूँ पेपर वन की, तो यहाँ पे 16 सब्जेक्ट्स यहाँ पे गिवन है, मैंने आपको बता चुकी हूँ appearing students is to qualifying students and result का परसेंटेज भी। यहाँ पर हम ध्यान से देख सकते हैं जो अच्छे अच्छे परसेंटेज आए हैं सब्जेक्ट्स में, वो सब्जेक्ट्स रहे हैं जैसे कि अगर मैं बात करूँ 85% से भी ज़्यादा स्कोर आए संस्कृत सब्जेक्ट में, ठीक है। और उसके बाद फिर आपको दिखाई देगा 83% पे शारीरिक शिक्षा, ये जो हमारा फिजिकल एजुकेशन सब्जेक्ट है उसमें भी बेहतरीन रिजल्ट्स आए हैं। साथ ही साथ में अंग्रेजी सब्जेक्ट में भी बेहतरीन रिजल्ट्स आए हैं। इनफैक्ट इतना ट्रिमेंडसली अच्छा स्टूडेंट्स ने परफॉर्म किया है। मेरे पास 131, 135, 127 वाले स्टूडेंट्स बहुत सारे हैं जो यहाँ पर बहुत खुश हैं इस एग्जाम को पास करते हुए and all my blessings are with them. और मैं चाहूँगी बस वो आगे के लिए तैयारी करते रहें। तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट का परसेंटेज आया है। साथ ही साथ में नृत्य सब्जेक्ट से भी अच्छे रिजल्ट आए। जिन सब्जेक्ट से कम रिजल्ट्स देखे गए हैं, कम परसेंटेज देखी गई है, वो रहे हैं सब्जेक्ट जैसे कि भोजपुरी, हालांकि इसमें नंबर ऑफ कैंडिडेट्स भी कम ही थे, ठीक है। जैसे कि सब्जेक्ट्स लाइक मैथिली, इसमें भी आपको कंपैरेटिवली बाकी सारे पोस्ट्स के नंबर ऑफ एप्लीकेंट्स कम दिखेंगे, इसलिए हेंस द वेरिएशन. उसके बाद आपको डिडक्शन दिखाई देगी संगीत में एंड साथ में पर्शियन लैंग्वेज में भी। तो ये कुछ रिजल्ट्स हैं, आप ओवरऑल इनका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। मैं आपको जूम इन करके दे देती हूँ। Please take a screenshot of this thing ताकि आप रिजल्ट को अच्छे से समझ सकें। अच्छा, अब बात कर लेते हैं हमारे पेपर टू की। पेपर टू में भी जैसे कृषि, अरबी, बांग्ला, भोजपुरी, वनस्पति शास्त्र, रसायन शास्त्र, वाणिज्य, कंप्यूटर साइंस, अर्थशास्त्र, अंग्रेजी, भूगोल, हिंदी, इतिहास, गृह विज्ञान, मगही, मैथिली, गणित, संगीत, पाली, पर्शियन, दर्शन शास्त्र, भौतिकी, रसायन विज्ञान, प्रा प्राकृत, ठीक है, उसके बाद मनोविज्ञान, संस्कृत, समाजशास्त्र, उर्दू, जंतु विज्ञान, उनतीस सब्जेक्ट्स पे जो रिजल्ट आए हैं, इसमें जो मेजरली मुझे अच्छा परसेंटेज दिखा रिजल्ट का, पहला तो है बांग्ला। बांग्ला सब्जेक्ट में 91% रिजल्ट आया, विच इज अ लॉट, ठीक है। इसमें नंबर ऑफ एप्लीकेंट्स भी काफी ज्यादा है, 2006 है और उसमें से रिजल्ट आया अठारह सौ उनतीस स्टूडेंट्स का, तो ये एक अच्छा परसेंटेज है। अगर मैं बात करूँ यहाँ पे मगही की, इसमें नंबर ऑफ एप्लीकेंट्स कम थे बट रिजल्ट यहाँ हंड्रेड परसेंट आया है। अगर मैं कम रिजल्ट्स की बात करूं तो इसमें हमें पाली, गणित, ठीक है, अंग्रेजी जैसे सब्जेक्ट्स में कम परसेंटेज ऑफ रिजल्ट देखने को मिल रहा है। इसका मतलब यहाँ एक कॉन्ट्रेरी स्टेटमेंट आपको दिखेगी। वहीं कहीं Bihar STET पेपर वन में सबसे ज्यादा, one of the highest परसेंटेजेस जो है रिजल्ट में आपको देखने को मिल रही है इंग्लिश में, लेकिन अब जो भी स्टूडेंट्स पीजीटी लेवल पर पढ़ाई करेंगे वर्ग ग्यारहवीं से बारहवीं के लिए, उनको बकल अप करना पड़ेगा क्योंकि आप लोगों का रिजल्ट कम आया है और मार्जिन से पास हुए हो। तो ये एक बहुत बड़ा एक थिन लाइन नहीं, एक बहुत ही ब्रॉड लाइन ड्रॉ कर रहा है वर्ग नौवीं दसवीं एंड ग्यारहवीं बारहवीं में। तो आप लोगों को बहुत ही बढ़िया अपनी तैयारी करनी पड़ेगी। हैविंग सेड दैट, यहाँ पे एक और चीज़ है, अगर मैं इंग्लिश की स्पेसिफिकली बात करूँ तो तीनों वर्गों में से छठी से आठवीं, नौवीं दसवीं एंड ग्यारहवीं बारहवीं, उनमें से जो नौवीं दसवीं वर्ग है उनका जो पेपर है वो सबसे टफ आता है। तो अगर ये परसेंटेज बहुत ज़्यादा भी आया है ना इंग्लिश का, eighty three, eighty one point nine two percent आपको दिख रहा है पेपर वन में, तो भी आपको ओवर कॉन्फिडेंट नहीं होना है, क्योंकि आपका सारा ओवर कॉन्फिडेंस बीपीएससी टीआरई जो वर्ग नौवीं दसवीं है ना वो सारा हर लेता है, क्योंकि आपको एक ऐसा रियलिटी चेक मिलेगा जिससे आपको लगेगा कि यार मैंने तो बहुत अच्छा स्कोर किया था पेपर वन में, अभी इतना पेपर टफ क्यों लग रहा है। तो उसके लिए भी आपको कंसिस्टेंटली प्रैक्टिस और पढ़ाई करते रहनी पड़ेगी। अंग्रेजी का सिलेबस बिहार शिक्षक भर्ती के लिए बहुत अच्छे से डिफाइन नहीं किया जाता है, स्पेशली तीनों वर्गों में। तो आपको क्या-क्या स्ट्रैटेजी रखनी है ये मैं अभी आपको बताऊंगी, ठीक है। तो यहाँ पे मैं बता दूं कि जो हमारे अध्यक्ष जी हैं उन्होंने सबको बधाई दी है, कंग्रेचुलेट किया है। साथ ही साथ में एक मेरे तरफ से स्पेशल मैसेज होगा जो आपका तीसरा सवाल था कि अब आगे क्या करें। तो दो तरीके से आप लोगों को जो है चीज़ों को ध्यान रखना है। सबसे पहला BPSC TRE three point O, four point O, four point O के लिए जितने भी स्टूडेंट्स हैं, अब वो कैसे स्टूडेंट्स हैं, पहले तो वो स्टूडेंट है जिन्होंने सिक्स टू एट में क्वालिफाई कर लिया है, वो अपनी ज्वाइनिंग ले लेंगे और साथ ही साथ में अब नौवीं दसवीं एंड ग्यारहवीं बारहवीं के लिए अपीयर हो जाएंगे अगर वो एलिजिबिलिटी में फॉल करते हैं तो, ठीक है। ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जिनका बीपीएससी टीआरई थ्री पॉइंट निकल गया सिक्स टू एट में, अब वो नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ के रिजल्ट का वेट तो कर ही रहे हैं। जस्ट इन केस आपको कुछ भी डाउट होता है तो आप तुरंत तैयारी पे लग जाएं, ठीक है, चौथे फेज के लिए। दूसरी चीज मैं आपको बता देती हूँ, जिन्होंने STET क्वालिफाई किया है नाइन टेंथ वाले स्टूडेंट्स, आप लोगों का बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट आया and I congratulate each one of you from the bottom of my heart. But अब नहीं, अब क्या करना है, उस कंग्रेचुलेशन को हमें बोर्ड पे नहीं लगाना क्योंकि अभी हमारी नौकरी नहीं लगी, हमने सिर्फ एग्जाम को क्वालिफाई करा है। तो आप लोग अपनी कंसिस्टेंटली मेहनत करते रहो एंड अपने पीवाईक्यूज को उठा लो अब नाइन टेंथ के, और देखो ये जो इतना टफेस्ट पेपर बना था नाइन टेंथ का, not just grammar, literature section भी बहुत टफ ऑफ द टफेस्ट था, तो उसमें क्या ऐसा अलग था, उसको बार बार आप रिकैपिचुलेट करना शुरू करो। और जो इलेवन ट्वेल्थ वाले स्टूडेंट हैं उनको अगर अभी से आपने अच्छे से मेहनत करी, क्योंकि आप लोगों का बहुत अच्छा रिजल्ट तो आया नहीं है, ऐसे बहुत सारे सब्जेक्ट्स हैं, तो मैंने तो चुनिंदा सब्जेक्ट्स उठाए हैं, आप स्क्रीनशॉट लो, अपने सब्जेक्ट का परसेंटेज देखो और ये देखो कि अब मुझे डबल मेहनत करनी है इलेवन ट्वेल्थ में। हालांकि पेपर बहुत टफ नहीं मिलेगा आपको, मतलब जिसने ये ये पेपर को डिकोड कर लिया इलेवन ट्वेल्थ को भी कर लेगा, बट क्या हमारी मेहनत बीपीएससी Bihar STET पेपर टू के मुताबिक होनी चाहिए बीपीएससी में? नहीं, बिल्कुल भी नहीं।
अब आपको बिल्कुल ये जो कोल्ड वॉर एटीट्यूड है ना, वो बिल्कुल बंद कर देना है और अब लड़ाई है अपनी असली, ठीक है। फेज 4.0 के लिए ऐसी जी जान लगा देनी है कि बिहार में नौकरी लेने से हमें कोई ना रोके, क्योंकि देखो ना आधी चढ़ाई हमने चढ़ ली है, अब हम अपने समिट पे पहुंचने बाकी है और यहाँ पे समिट पर पहुंचने के लिए खड़ी चढ़ाई है, स्टीप स्लोप है। तो आपकी प्रेपरेशन में किसी भी टाइप का प्लेट्यू नहीं आना चाहिए, किसी भी टाइप की स्टैग्नेंसी नहीं आनी चाहिए। यहाँ कंसिस्टेंटली नहीं पढ़ोगे, यहाँ पर आपको करना पड़ेगा सुपर हार्ड वर्क, ठीक है, सुपर से भी ऊपर मेहनत लगानी पड़ेगी, तब जाकर इलेवन ट्वेल्थ वाला जो पेपर है ना वो आपको समझ में आएगा, ठीक ठाक लगने लग जाएगा, राइट। तो जो भी स्टूडेंट आज हमारे साथ तैयारी करना चाहते हैं उनको मैं दो तरीके बता देती हूँ। सबसे पहले तो याद रखिए हमारे बीपीएससी टीआरई 4.0 के बैचेस लाइव हो चुके हैं। आ, कैसे इसको अवेल करना है, देखो एक सिस्टमैटिक रूटीन बनाना पड़ेगा। आपको भी पता है इतनी हम लोगों ने लेसन्स लिए, इतनी लर्निंग्स लिए 3.0 से कि अब हम किसी भी टाइप का रिस्क नहीं ले सकते। हमें ग्रामर भी उतना ही इक्विवेलेंटली पढ़ना है जितना लिटरेचर। तो अब जो पुराना जितना भी ज्ञान था उसको ब्रश अप करके एकजुट कर देना है। दूसरी चीज, Bihar STET ने हमें पेपर वन के लिए तो प्रिपेयर किया ही नहीं है ना, जो बीपीएससी के, के पेपर वन में आता है, जो जनरल पेपर में आता है, उसके लिए हमें लड़ाई लड़नी है। Bihar STET ने हमें लैंग्वेज के लिए तो प्रिपेयर किया ही नहीं, लैंग्वेज तो आता ही नहीं है जनरल पेपर में, लैंग्वेज कॉम्पिटेंसी टेस्ट में, तो लैंग्वेज जो क्वालिफाइंग है उसके लिए कैसे पढ़ना वो, वो भी बीपीएससी हमें सिखाएगा। समय बहुत कम है, तीन खाने आपको चित करने हैं यहाँ पर। पार्ट वन जो क्वालिफाइंग है, भले उसका रिजल्ट दिया जाता हो बट वो क्वालिफाइंग है, कैसे उसको सॉल्व करना है वो आपके टीचर्स बताएंगे। पार्ट टू जो आपका जनरल पेपर है उसके लिए भी एक सॉलिड स्ट्रैटेजी रखनी पड़ेगी। और पार्ट थ्री आपका सब्जेक्ट है। Bihar STET का बहुत बड़ा योगदान है नो डाउट, बट अब जम के पढ़ाई करनी पड़ेगी। तो आप क्या कर सकते हो, Adda247 की वेबसाइट पर विजिट कीजिए या नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स से सीधा एप्लीकेशन डाउनलोड कर लो और ऐसा कुछ आपका होम पेज ओपन अप हो जाएगा। जैसे ही आप ऑल कोर्सेज पे जाओगे, टीचिंग पे जाओगे, यहाँ पे आपको दिख जाएंगे आपके बैचेस, ठीक है। बिहार शिक्षक भर्ती के जो भी स्टूडेंट STET के रिजल्ट से अब सेटिस्फाइड है या नहीं है, अगर आपने क्वालिफाई कर लिया तो लग जाओ बस। जैसे मेरे पास जब स्टूडेंट्स ने अपने रिजल्ट, रिजल्ट बताया ना, मैंने उन्हें बता दिया आपको कितनी तैयारी करनी है बिल्कुल स्पष्टता से, क्योंकि मैं उन्हें अंधेरे में नहीं रखना चाहती हूँ। मैंने किसी भी टाइप की वेगनेस नहीं दी, अरे बहुत अच्छा स्कोर आया। अगर कोई स्टूडेंट 90 प्लस लेकर आया और क्वालिफाई हो रहा है, उसे नो डाउट मेहनत करनी है, कोई सेकंड गेसेस ही नहीं है इस चीज़ में। तो मान लो मैं ये टिक करती हूँ नाइन टेंथ का बैच, ठीक है, इसमें टीजीटी इंग्लिश का बैच मुझे लाइव प्लस रिकॉर्डेड मिल जाएगा। मुझे इस बैच में सबसे बड़ी खास बात और बढ़िया लगती है, लिटरेचर की दो फैकल्टीज हैं जो मुझे इंग्लिश लिटरेचर पढ़ाएंगे और इस डर से बाहर निकालेंगे नौवीं दसवीं वर्ग के। ग्रामर इकलौता जो 45% वेटेज रखता है वो मैं आपको पढ़ाऊंगी। मैं आपको जनरल इंग्लिश भी पढ़ाऊंगी जिससे आप क्वालिफाई करोगे अपना पेपर। हमारी एक पूरी टीम पेपर वन के लिए भी मेहनत करेगी। तो ये लाइव प्लस रिकॉर्डेड बैच में सारे आंसर्स है जो आप ढूंढ रहे हो अपने, ठीक है। अब इसको बाय नाउ करने के लिए आप यहाँ पे कोड लगा लें वाई फोर फोर नाइन। हमारा जो भी बैच का ओरिजिनल प्राइस है उस पर आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। अठारह सौ रुपये का ये बैच आपका हो जाएगा छह महीने के लिए। चाणक्य बैच है ये फाइव पॉइंट ओ। अब इस पे तैयारी करनी अगर आज नहीं शुरू करी तो फिर कब करोगे पता नहीं।
ठीक है, तो अब ढील नहीं देनी है बिल्कुल। अभी एक रूटीन बना हुआ है, अभी एनर्जी एनर्जेटिक माइंडसेट है, एक स्किल सेट है हमारे पास, उसको बस अब लगा दो, जितनी एनर्जी थी ना उसका पोर इन कर दो अब अपनी आगे की तैयारी में, नौकरी की तैयारी में रादर। जो स्टूडेंट इलेवन ट्वेल्थ की तैयारी करना चाहते हैं उनके लिए भी हमारे पास यही सेम अपॉर्चुनिटी है। यहाँ पे आपको तीसरे चौथे नंबर पे दिख जाएगा हमारा इंग्लिश का बैच भी। ओके, यहाँ पे नीचे नीचे जाकर दिख जाएगा आपको, ठीक है, इंग्लिश का बैच भी, ठीक है, ये रहा, जैसे नालंदा बैच है तो इसमें आप जा सकते हो। यहाँ देखो बीपीएससी प्रैक्टिस बैच है रिकॉर्डेड, तो ये सारे बैचेस को आप अवेल करना शुरू करो। हाँ, जो दोनों ही वर्ग के लिए तैयारी करेगा उनके पास टीचिंग का महापैक तो है ही है। टीचिंग का महापैक आप आंख बंद करके एनरोल कर सकते हो इसमें, मतलब मेरा मेरी मंजूरी रहेगी इसमें, हंड्रेड परसेंट वैलिडेट करूंगी मैं इसको। ऑल राइट, सो हमारे किसी भी बैच में हमारे साथ तैयारी करनी है और इतना रिजल्ट को और ज़्यादा बढ़ाना है, मतलब इतना परसेंटेज ऑफ रिजल्ट हमारा टीआरई में भी आ जाए ना फोर पॉइंटों में, तो चार चांद लग जाएंगे प्रेपरेशन को। आप ये कोड यूज़ कीजिए एंड फटाफट हमारे बैच में इनरोल कीजिए और अब वेट बिल्कुल नहीं करना है, क्योंकि मैं कल से और चैनल पर वीडियोस लेकर आऊँगी एग्जामिने एग्जामिनेशन रिलेटेड, ठीक है, सब कुछ कवर अप होगा आपका एंड उसके बाद आपकी क्लासेस शुरू हो जाएंगी। So good luck, all the very best. Share कीजिए उन सभी स्टूडेंट्स के साथ एंड आपका रिजल्ट कैसा रहा, अगर मैं आप तक नहीं पहुंच पाई हूं तो आप लोग मुझे जल्दी से जल्दी बताएं, नीचे वीडियो पे टैप करके अपना कमेंट सेक्शन में अपना रिजल्ट बताएं, for I can congratulate congratulate you whole heartedly. And नीचे दिए गए गूगल फॉर्म को भी फिल करना मत भूलना, ताकि आप अपनी फेवरेट फैकल्टी से मिलने का वो जो मौका है ना, अभी जो सुपर सुपर मौका है, ये ना गवा दें। Good luck.